न्यायाधीश हनुमान जी की कहानी, न्यायाधीश हनुमान जी का चमत्कार।
में अर्जी लगा दो। मैंने उसी समय अर्जी लगाई, सुंदरकांड और हनुमान चालीसा का पाठ किया और 29 तारीख को उनकी बैल हो गई। और
ऐसी समस्या है, कोर्ट कचहरी से जुड़ा कोई मुद्दा है तो आप अपने घर पर एक नारियल के साथ आज एक ऐसे मंदिर की कहानी आपको बताने जा रहे हैं जिस मंदिर में भगवान के चमत्कारों को मानकर भक्त आश्चर्य में पड़ जाते हैं। 18 दिन में भगवान भक्त को न्याय दिला देते हैं। ऐसा भक्त उड़ीसा जगन्नाथपुरी के नजदीक से श्री न्यायाधीश यानी जज हनुमान के दरबार में आया। तो आज न्यायाधीश हनुमान जी की कहानी, न्यायाधीश हनुमान जी का चमत्कार, जहां 18 दिन में भक्त को न्याय दिलाया हनुमान जी ने, ऐसे भक्त की कहानी आज के इस वीडियो में लेकर आया हूं। वीडियो लास्ट तक देखें और चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। जय श्री राम, जय दंदरौआ धाम की, जय श्री कांक्सी सरकार की, जय न्यायाधीश भगवान की। कहते हैं भक्ति में यदि शक्ति है, भक्ति में यदि श्रद्धा का समन्वय है, तो हर कार्य के संभव होने की प्रतीक्षा नहीं करनी पड़ती है, कार्य तत्क्षण संपन्न हो जाता है। ऐसा ही कुछ वाक्य उड़ीसा के इन भक्तों के साथ हुआ है। मध्य प्रदेश के अभी हम कांक्सी सरकार मंदिर पर आए हैं। यहाँ पर मान्यता है श्री हनुमान जी महाराज को भक्त न्यायाधीश रूप में भजते हैं और न्यायाधीश मानकर भक्त पुकार करते हैं तो भगवान भी भक्तों को निर्णय देने में देर नहीं लगाते हैं। ऐसा ही कुछ वाक्य इनके साथ घटित हुआ है। आखिर किस तरीके से इनको हनुमान जी ने न्याय दिलाया और क्या कुछ इनके साथ हुआ है। आदरणीय आनंद अग्रवाल जी उड़ीसा जगन्नाथपुरी के नज़दीक से यहाँ आए हैं, मध्य प्रदेश के भिंड जिले में क्या कुछ हुआ है। आदरणीय अग्रवाल जी, सभी भक्तों की ओर से आपको जय श्री राम।
जय सिया राम। मैं यहाँ काशी सरकार, Raghvendra सरकार की रिकमेंड पर आया हूँ और यहाँ हमारे भाई साहब का एक केस बन गया था, जो कि मैंने सत्रह तारीख को इनको फ़ोन किया था, तो इन्होंने कहा कि आप काशी सरकार के नाम में अर्जी लगा दो। मैंने उसी समय अर्जी लगाई, सुंदरकांड और हनुमान चालीसा का पाठ किया और 29 तारीख को उनकी बैल हो गई और आज केस चल रहा है, लेकिन हाँ हाँ अठारह उन्नीस दिन में बैल हो गई और अभी केस चल रहा है, लेकिन अभी प्रभु के ऊपर ही छोड़े हैं, क्योंकि दोषी तो है नहीं, बाकी प्रभु की इच्छा है।
यानी 18-19 दिन में बैल हो गई थी, यानी निर्दोष को तो ये विजय दिलाने के लिए प्रसिद्ध है। कि मन में ऐसा लगता है कि आपको कि ये आपको विजय दिला देंगे, विजय दिला देंगे।
हाँ, विजय दिला देंगे।
<clears throat> आज कांक्सी सरकार, आपने ददरौआ धाम विजिट किया। ददरौआ सरकार दरबार को डॉक्टर हनुमान का दरबार, वैद्य हनुमान का दरबार कहा जाता है। इन्हें निर्णय के देवता, न्याय के देवता, जज हनुमान भी भक्त कहते हैं। दोनों को कहाँ तक आप देखते हैं, क्या दृष्टि आपकी जाती है?
नहीं, दोनों दोनों की दृष्टि बहुत अच्छी है। दंदरौआ मैं चौथे बार आ गया हूँ और मेरे यहाँ जो भी रोग दोष हुए सब भगवान ने अच्छा किया और अभी सब ठीक हैं और बाकी भगवान के बारे में और मैं क्या बोल सकता हूँ, मैं तो यहाँ का आदी हो गया हूँ, लेकिन यहाँ रह नहीं सकता परिवार छोड़ के।
जी, कहते हैं कि यदि मन में सच्ची श्रद्धा हो, भक्ति हो तो कार्य संपन्न अवश्य हो जाता है। कि भी यदि कोई ऐसी समस्या है, कोर्ट कचहरी से जुड़ा कोई मुद्दा है, तो आप अपने घर पर एक नारियल के साथ जिस तरीके से कांक्षी सरकार की अर्जी लगाई जाती है, उस अर्जी को लगाएं और श्री कांक्षी सरकार हनुमान जी महाराज के चरणों में हम विश्वास रखते हैं कि आपके कार्य को संपन्न होने में अधिक समय नहीं लगेगा। यदि आपका भाव सच्चा है, आप निर्दोष हैं, तो आपको हनुमान जी न्याय जरूर दिलाएंगे, आपको विजय जरूर दिलाएंगे। मैं Raghvendra खेमरिया मिलूंगा अगले वीडियो के साथ। shri dandraua sarkar1008 official channel, आप इंस्टाग्राम, फेसबुक और तमाम सोशल मीडिया के जो प्लेटफॉर्म हैं उनके माध्यम से आप इस पर जुड़ सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं ताकि अन्य भक्तों तक भी ये वीडियो पहुंच पाए। आप सभी को सादर जय सिया राम, जय दंदरौआ हनुमान की, जय मजिस्ट्रेट सरकार की।